तो गाइस आज की इस वीडियो के अंदर मैं बात करने जाने वाला हूँ gaming के बारे में कि gaming के बेनिफिट्स क्या क्या होते हैं। और मतलब बहुत से आजकल ऐसे लोग हैं जिनको gaming के बेनिफिट्स नहीं पता और वो gaming को टाइम वेस्ट मानते हैं। पहली चीज़ तो मैं बताऊँ तो खासकर वो लोग टीचर्स और पेरेंट्स हैं तो ये उन्हीं लोगों के लिए ये वीडियो है जिनको लगता है कि gaming टाइम वेस्ट है। वैसे gaming के अंदर ना बहुत सारे बेनिफिट्स होते हैं और मैं वीडियो के पहले ही बता दूँ कि भाई मैं ये नहीं कहना चाहता कि वो पूरा दिन गेम्स खेलते रहूँ और मैं ये भी नहीं कहना चाहता कि बहुत ही कम गेम्स खेलो। एक्चुअली गेम्स के बेनिफिट्स होते हैं जो हमारे वो पेरेंट्स और टीचर्स देखते नहीं है, तो जिनको gaming के बेनिफिट्स नहीं पता ये लोग, ये वीडियो जो है ये उन्हीं के लिए है। तो देखो भाई मैं ना एक बात और बता दूँ कि लोगों को ना gaming के नेगेटिव पॉइंट ज़्यादा इसलिए दिखते हैं जैसे कि एडिक्शन, और कुछ तो लोगों ने अपने खुद से ही बना लिए हैं। तो लोगों को gaming के नेगेटिव पॉइंट ज़्यादा इसलिए दिखते हैं क्योंकि हमारा व्यवहार ही ऐसा नेगेटिव है। मतलब कहीं भी अगर बात करो तो नेगेटिव ही चलेगा, चाहे कोरोना की बात करो, ये तो फिर भी gaming है जो अभी जिसको अभी इतने ज़्यादा लोग ढंग से जानते नहीं है। एक्चुअली ना मैं तो ये कहता हूँ कि सारे पेरेंट्स को अपने बच्चों को गेम्स खेलने देनी चाहिए, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि हर बच्चा एडिक्ट हो। एक्चुअली जितने भी बच्चे गेम्स खेलते हैं, लोग गेम्स खेलते हैं, उनमें से सिर्फ पाँच या दस परसेंट एडिक्ट होते हैं, लेकिन वो दिखने में हमें बहुत ज़्यादा लगती है क्योंकि जो एक्चुअल प्लेयर्स है वो सही में बहुत ज़्यादा है इसकी इसके रीज़न से। और दूसरी चीज़ कि भाई बहुत से लोग ऐसे हैं जो gaming के बारे में अजीब अजीब सा बोलते हैं। वहीं पहले ही मैं बताऊं कि अगर कोई बच्चा gaming से एडिक्ट भी हो जाए तो वो बच्चा कुछ ऐसा बुरा नहीं कर रहा, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि सारी एडिक्शन ही बुरी हो। और जो लोग भी कोडिंग करके गेम्स बनाते हैं ना भाई, वो लोग इतने इतनी ज़्यादा मेहनत करते हैं, मतलब मैं बता नहीं सकता कि वो लोग कितनी मेहनत करते हैं। और मतलब वो दिन रात बैठकर अगर गेम्स बनाते हैं तो उनकी गेम को अगर किसी बच्चे ने दो घंटे भी खेल लिया उनको कितना भला होगा, उनका कितना पैसा मिलेगा, ये सोचो ज़रा। लेकिन यार बहुत से लोग gaming की ये एक डिसएडवांटेज को देख के ये बोलते हैं कि भाई हमें गेम्स नहीं खेलनी चाहिए एडिक्शन की वजह से। भाई तुम लोग ना सही में आधे राक्षस हो, मतलब भाई कहाँ से आते हो, मतलब कुछ भी कह दोगे। और दूसरी चीज़ कि भाई जो लोग भी गेम्स बनाते हैं उनकी इतनी मेहनत के बाद उनको सही में अपना पैसा मिलना चाहिए, ज़रूरी है। एक ना छोटी से छोटी गेम को बनाने के लिए भी इतनी बड़ी बड़ी कोडिंग लगती है कि मैं बता नहीं सकता, और हम तो फिर भी गेमर्स हैं जो गेम्स खेलते। तो यार आप लोग ना ऐसी गेम्स को वो उल्टा सीधा कुछ भी कह कर हमें मतलब उन कोडिंग करने वालों को नीचा नहीं दिखा सकते, उनकी भी बहुत मेहनत है और आप तो सिर्फ बोल रहे हो। अब आ जाते हैं कुछ ऐसे ही महा अजीब लोगों पर जो जिनको लगता है gaming टाइम वेस्ट है। तो भाई पहले ही मैं बता दूं कि gaming जो है वो टाइम वेस्ट नहीं है। एक्चुअली जो gaming है उसके अंदर भी बहुत सारे बेनिफिट्स है। भाई मैं सब पे आऊँगा, रुक जाओ भाई, तुम सब्र रखो, मैं धीरे धीरे करके सब पे आऊँगा। तो जो gaming है ना वो टाइम वेस्ट सबसे बड़े रीज़न है कि वो टाइम वेस्ट इसलिए नहीं कहलाई जाती है क्योंकि वो फ़न के पर्पज़ के लिए है, और फ़न और जो फ़न है वो बिल्कुल भी टाइम वेस्ट नहीं माना जाना चाहिए क्योंकि फ़न बहुत ही बढ़िया होता है। मतलब भाई लाइफ जो है बिना फ़न के बहुत ही ज़्यादा ख़राब है। तो भाई अभी अभी बहुत लोग ना ऐसे होंगे जो ये सोच रहे होंगे कि भाई मैं तो कुछ भी कहे जा रहा हूँ, ऐसे वैसे कुछ होता नहीं। तो भाई मैं ये बता दूँ कि तुम खुद कोई बढ़िया कोडिंग करके गेम बना के दिखा तो फिर बोलना। तो भाई gaming बेस्ट थी, बेस्ट है, बेस्ट रहेगी। तो अब आ जाते हैं गेम्स की एडवांटेजेस पर। तो गेम्स की ना एक्चुअली इतनी सारी एडवांटेजेस हैं कि भाई गेम गेम्स को बनाने वाले को खुद को नहीं पता होगा कि कितनी एडवांटेजेस हैं, तो ये मैं बता देता हूँ। तो साथ में ना गेम्स खेल के ना मतलब मैं ये बता रहा हूँ कि अगर एक्चुअल वर्ल्ड में कभी ज़ॉम्बी एपोकलिप्स हो जाए, जो भी कहते हैं उसे, मतलब ज़ॉम्बीज़ अगर कभी एक्चुअल वर्ल्ड में अटैक करते हो तो, तो सबसे बढ़िया गेमर्स ही सर्वाइव करेंगे, क्योंकि गेमर्स को पता होता है कौन सी गन ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होती है और कौन सी गन कमज़ोर। लेकिन बस हमें एक बात है कि गन उठानी आनी चाहिए। अगर गन उठानी आती है तो भाई गेमर सबसे बढ़िया सर्वाइव कर लेंगे, क्योंकि गन गेमर्स को पता होता है कि कौन सी गन ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है और ख़राब।
और मतलब अगर आपको सोल्जर भी बनना है तो भी यार अगर आप ऐसी वो सी एस गो जैसी पबजी और कॉल ऑफ़ ड्यूटी जैसी गेम्स खेलते हो तो भी बहुत ही मज़ेदार बात है वो। इससे भी हमें ये बात पता चलती है कि कौन सी गन ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। साथ में ये जो ऑनलाइन गेम्स होती है ना, इससे हमें ये पता मतलब ये जो ऑनलाइन गेम्स हैं हमें हेल्प करती है बहुत फास्ट डिसीजन लेने में, क्योंकि इन गेम्स में जल्दी से कुछ भी हो जाता है और हमें जल्दी से कुछ ना कुछ करना पड़ता है। जो gaming है ना वो हमें बहुत कुछ सिखाती है और साथ में वो हमारे आई हैंड कोऑर्डिनेशन के लिए बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है। साथ में यूट्यूबर बीर का कहना है कि उन्होंने अपनी आधी से ज़्यादा इंग्लिश gaming से ही सीखी है, इतनी उन्होंने स्कूल में पढ़ के नहीं सीखी। और साथ में यहाँ तक कि जो यूट्यूब पे जो रोस्टिंग कैटेगरी है वो भी gaming में से निकली है। मतलब इंडिया का पता है मेरे को, इंडिया में कैरी मिनाटी ने जब रोस्टिंग स्टार्ट की थी तो शुरू में उनका वो gaming चैनल था एडिक्टेड ए वन के नाम से, और बाद में जाके उनको पता लगा कि उनकी कमेंट्री ज़्यादा बढ़िया है तो इसलिए उन्होंने रोस्टिंग स्टार्ट की। नहीं तो फिर माना मतलब कहने में यही है कि जो रोस्टिंग है वो भी इंडिया में तो gaming, जो ऑनलाइन gaming वाले प्लेयर्स होते हैं उनको पता होता है कि भाई हमें कैसे टाइम पे रिस्क लेना है, कैसे टाइम पे आना जाना है और कब क्या करना है, तो इसलिए जिसकी वजह से उनका जो दिमाग होता है वो बहुत ज़्यादा तेज़ चल सकता है। और जो गेम्स होती हैं वो हमारी I Q भी थोड़े बहुत बूस्ट करती हैं। और कुछ गेम्स ऐसी होती हैं जिनके अंदर हमें बहुत ज़्यादा I Q चाहिए होता है, जैसे कि लीग ऑफ लेजेंड्स और अमंगस तो आपको बताइए। अब देखो मैं आपको एक और बात बता दूँ कि ये सब बातें मैं अपने खुद से नहीं बता रहा, ये सब मैं गूगल से पता करके बता रहा हूँ और वैसे भी ये सब एक्चुअल में एग्जिस्ट करती हैं, नहीं तो आप लोग सोचोगे कि मैं खुद से बता रहा हूँ। तो वही मैं ये नहीं कह रहा कि gaming के कोई भी नेगेटिव पॉइंट्स नहीं है, एक्चुअली हमारे आसपास ही ऐसा नेगेटिव वो इन्वायरमेंट बना पड़े कि हम हर चीज़ के सिर्फ और सिर्फ नेगेटिव चीज़ें ही देखते हैं। Gaming के सारे के सारे नेगेटिव पॉइंट जो है वो सब एडिक्शन से ही निकलते हैं। अगर आप एडिक्ट होगे तभी आपको नेगेटिव पॉइंट्स लगेंगे, नहीं तो वही gaming के बहुत सारे वो पॉजिटिव पॉइंट्स हैं। तो भाई अब मतलब हाँ, मैं कुछ ऐसे लोगों पे आ जाता हूँ जिनका कहना है कि जो गेम्स है वो सिर्फ बच्चों के लिए नहीं, मतलब भाई सही में तुमने तो मेरे को पागल कर दिया ना, ये क्या कर भाई। पहली चीज़ तो मैं ये बताऊँ कि जो गेम जो गेम्स बनाने वाला है उसने तो ऐसा कुछ कहा नहीं था कि गेम्स सिर्फ बच्चों के लिए है। मतलब ये ज़्यादा अंतर्यामी बन के हमें सिखाएंगे कि जो गेम्स है वो बच्चों के लिए है, हमें बड़े होकर नहीं खेलना चाहिए। भाई बहुत सी ऐसी गेम्स है जो एटीन प्लस की है, सिक्सटीन प्लस की है, और कुछ लोग कहते हैं कि गेम्स सिर्फ पर्टिकुलर एज के लिए बनी थी, बहुत सही जैसे उन्होंने ही। तो यार मैं बताता हूँ कि वो जो बच्चे हैं वो कब के बड़े भी हो चुके हैं, अब तुम कब बड़े हो गए ये बताओ भाई। इतने सारे बढ़िया बढ़िया तरीके के कंसोल्स हैं, उनसे हमारे इतना सारा बेनिफिट्स मिलता है, और अगर हम एडिक्ट होंगे तो ही हमारे पास सिर्फ डिसएडवांटेजेस आएंगे। लेकिन अब ये कहने का मतलब नहीं है कि वो gaming बच्चों के लिए है, तो बच्चों के लिए नहीं है gaming, gaming सब एज। तो जो gaming है ना उसकी वजह से हमारा काइंड ऑफ थोड़ा बहुत ब्रेन इंप्रूव भी होता है। एडिक्ट होने से थोड़ा इंप्रूव नहीं होगा, लेकिन मैं एडिक्ट होने के लिए किसी को कह भी नहीं रहा। वो अगर आप टू आवर्स गेम्स खेलते हो तो वो बहुत ही बढ़िया है, टू आवर्स खेलना एकदम सही रहता है। देखो यार मैं सभी लोगों से कहना चाहता हूँ कि भाई गेम्स खेलने में कुछ भी बुरा नहीं है, अपने बच्चों को गेम्स खेलने दीजिए, क्योंकि आजकल gaming इंडस्ट्री में इतना पैसा है जितना पैसा फिल्म इंडस्ट्री में नहीं है। और ये बात मैंने नहीं कही, ये एक मोटिवेशनल स्पीकर ने कही है, अरविंद। तो यार माना कि मैंने सिर्फ अभी अभी वो पॉजिटिव पॉइंट्स देखे हैं, आप बोलोगे कि यार मैं नेगेटिव पॉइंट्स को तो इग्नोर कर रहा हूँ, तो भाई मैं ये बताऊँ कि भाई मैं नेगेटिव पॉइंट्स देखूँ क्यों, ये बताऊँ। बहुत से ऐसे gaming के नेगेटिव पॉइंट्स निकालने वाले लोग हैं जिनको अपने खुद के नेगेटिव पॉइंट्स नहीं दिखते। भाई पहले अपने खुद के अंदर के नेगेटिव चीज़ें देखो, फिर बाद में किसी और चीज़ की नेगेटिव निकालना। मतलब नाइन्टी नाइन परसेंट लोग ऐसे हैं जो सिर्फ अपने अंदर अच्छी चीज़ें देखते हैं, कोई भी बुरी चीज़ देखता नहीं है, और अगर देखता है तो पॉजिटिव कोई नहीं देखता भाई। मतलब जो लोग भी ऐसे गेम के नेगेटिव पॉइंट्स निकालते हैं ना गेमिंग के, मैं कहता हूँ पहले अपने खुद के निकालो, एक बार दोबारा बोल रहा हूँ मैं, अपने खुद के नेगेटिव पॉइंट्स ढूंढो, फिर जाके बाकी किसी और को बोलना, उनके किसी और चीज़ के नेगेटिव पॉइंट्स निकालना। ये माना कि गेमिंग के अंदर वो एडिक्शन जैसा नेगेटिव पॉइंट है, लेकिन बाकी चीज़ों में भी तो एडिक्शन है। बाकी चीज़ों में भी तो मतलब बाकी चीज़ों में एडिक्शन ही बाकी चीज़ भी है, कुछ ऐसी हैं जिनमें आगे वो डिसएडवांटेजेस हैं नेगेटिव पॉइंट्स हैं। तो गेमिंग कुछ मेरे कहने का ये मतलब है कि लोग अपने अंदर की तो अच्छी चीज़ें देखते हैं, लेकिन वही अपने आसपास के इन्वायरमेंट की बहुत नेगेटिव चीज़ें देखते हैं और ख़ासकर गेमिंग उसमें भी फंसा हुआ है। तो यार गेम्स खेलना कुछ भी बुरा बात नहीं है। तो अगर तुम गेम्स खेलते हो तो खेलते रहो यार, बढ़िया बात है। मेरे को भी बहुत पसंद है गेम। वैसे ये जो सारी गेम्स की एडवांटेजेस है ना, ये सब रिसर्च करके निकाली गई है और ये डिसएडवांटेजेस भी सब रिसर्च करके निकाली गई है और कुछ ऐसी अभी भी डिसएडवांटेजेस जो लोगों को सच लगती हैं लेकिन वो सच नहीं है। और वो ये है कि जो गेम्स हैं वो दिमाग ख़राब करती हैं, मतलब भाई सही में ऐसा कुछ भी नहीं है। अगर अगर गेम्स दिमाग ख़राब करती होती तो भाई मेरा अभी तक कब का दिमाग ख़राब हो चुका होता, ऐसा कुछ भी नहीं। साथ में मेरे पास ना इन सब चीज़ों का प्रूफ भी है कि गेम्स कैसे हमारे लिए अच्छे हैं और बढ़िया हैं, वो आप गूगल से खुद ही चेक कर लो, यही है प्रूफ। और साथ साथ में वही बहुत से ऐसे लोग हैं जिनके पास कोई भी प्रूफ नहीं है, वो बिना बात के गेमिंग को टाइम वेस्ट कहते रहते हैं और यहाँ तक कि ये भी कहते रहते हैं कि जो गेमिंग है वो बच्चों के लिए है। तो मैं उन लोगों से ये कहना चाहता हूँ कि भाई तुम एक बार प्रूफ दिखाओ कि गेमिंग बच्चों के लिए है तो है कैसे। लेकिन मैं ये बता सकता हूँ कि गेमिंग जो है वो ऑल एज ग्रुप्स के लिए है, क्योंकि भाई इतने लोग गेम्स को खेलते हैं और सिर्फ बच्चे ही नहीं खेलते, बड़े बड़े बहुत खेलते हैं। तो ये, ये जो वीडियो है कोई कॉमेडी वीडियो नहीं थी, ये सब मैंने सिर्फ सीरियस होकर बताया था। बस ये kind of a roasting video गई होगी नॉन गेमर्स के लिए या फिर जिनको गेमिंग पसंद नहीं है भाई। और आजकल इतने इतने लोग गेम खेलते हैं, लेकिन यार इन लोगों को वो दिखता ही नहीं। इन लोगों को तो सिर्फ नेगेटिव पॉइंट्स चाहिए, बाकी दुनिया जज जो करे, हमें सिर्फ नेगेटिव चीज़ें चाहिए। वाह, बहुत ही घटिया। भाई गेम्स खेलने के ना सही में बच्चों के वो, वो व्यवहार में बहुत ही बढ़िया चीज़ें आती हैं और इस चीज़ के अलग अलग प्रूफ भी हैं, आप साइंटिस्ट से पता भी कर सकते, I mean science research से ये सब पता। और मैं एक और बात बता दूं कि जो गेम्स है वो बच्चों को बिल्कुल भी कभी भी डम नहीं बनाती। सिर्फ ऐसा दिखने में लगता है कि जो बच्चे हैं वो डम बन रहे हैं, लेकिन एक्चुअल में वो हमारे व्यवहार को बहुत ही ज़्यादा चेंज करती है और हमें बहुत ही अच्छा बनाती है। आजकल इतने इतने गेम्स की स्पोर्ट कंपटीशन होती है, माना कि उसके अंदर फिजिकली कोई मतलब वो कोई फिजिकल गेम नहीं है, आउटडोर गेम्स भी ज़रूरी है और इंडोर गेम्स को मतलब जो गेमिंग है उसको एक इंडोर गेम कहला देना जाना चाहिए। लेकिन ये भी आपको बात माननी पड़ेगी कि जो गेम्स हैं वो एकदम चेस की तरह ही है, ये उसमें फिजिकल एक्टिविटी कुछ नहीं है, लेकिन हमें दिमाग बहुत ज़्यादा चलाना पड़ता है। तो यार इस वीडियो के थ्रू मैं सिर्फ यही बताना चाहता था कि जो गेम्स हैं, गेम्स खेलना कुछ भी बहुत ज़्यादा कुछ भी बिल्कुल भी बुरा नहीं है। और I mean games दो घंटे खेलो तो बहुत ही बढ़िया है, या दो घंटे या एक घंटे, वो वो ये ठीक है एकदम। और मतलब भाई जिन लोगों को अभी तक भी गेम्स के ऐसे ये अच्छे इफेक्ट समझ में नहीं आए, भाई तुम सब एक साथ मरोगे यार, कैसे लोग हो।
तो यार हम सबको अलग अलग तरीके की गेम्स खेलने चाहिए और उनके और उन कोडिंग करने वालों को thanks करना चाहिए जो चौबीस घंटे बैठ कर गेम्स खेलते हैं और फिर हम मतलब हमारे लिए ताकि हम मज़े कर सकें। और यहाँ तक कि अभी तक मैंने गेम्स की एडवांटेजेस तक कंप्लीट नहीं की। गेम्स जो होती हैं बहुत ही ज़्यादा कूल होती हैं मतलब उसे खेल के मतलब पहली चीज़ तो उसे खेल के स्ट्रेस रिलीफ मिलता है और हमारे हेल्थ में भी थोड़ी बहुत चेंजेस आती हैं, हमारी हेल्थ भी जो होती है अच्छी होती है, हमारा बिहेवियर भी चेंज होता है। और हाँ एक और बात कि गेम के एडवांटेजेस उन्हीं को मिलती हैं जो समझते हैं कि भाई गेम्स के अंदर एडवांटेजेस होती हैं। नहीं तो ऐसे हम कुछ भी हासिल नहीं कर पाएँगे, हमें समझना पहले सोच होनी ज़रूरी है। तो यार लोग ना इतने टाइम से नेगेटिव पॉइंट्स पे इतना गौर करते आ रहे थे और इतना ज़्यादा नेगेटिव सोच रहे थे गेम्स के बारे में कि वही नेगेटिविटी फैलती है और इसकी वजह से सही में नेगेटिव चीज़ें होती हैं। मैं बता रहा हूँ कि अगर अब तुम अगर अब तुम लोग पॉजिटिव पॉइंट्स देखोगे नेगेटिव को भूल कर तो शायद से ऐसा हो सकता है कि पॉजिटिव पॉइंट्स सब सही में तुम पे वो काम कर जाए। और जो नेगेटिव पॉइंट्स है, एक बार दोबारा बता दूँ कि वो सिर्फ एडिक्शन से ही आते हैं, नहीं तो बिल्कुल भी नहीं आते वो। और गेम तो वैसे सब पे भला करती है। I mean game से सब पे बहुत ही बढ़िया बढ़िया एडवांटेजेस आती हैं। तो यही थी तो यही थी वो बात जो मैं बताने की कोशिश कर रहा था। तो गेम्स खेलते रहो यार, और ज़्यादा एडिक्शन नहीं, ठीक ठाक ही खेलो दो घंटे तक। तो बस आज के लिए सिर्फ इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर। तो यार जो लोग भी गेमिंग को बुरा मानते हैं, जाने से पहले मैं ये बताना चाहता हूँ कि उनकी बातें घूम फिर के सिर्फ उन्हीं के कान में जाती है, उनको इतनी बातें मत सुना करो। मैं चलता हूँ, बाय।